प्रदेश व्यापी हर्ताल का सर शाजपूर में भी देखने को मिल रहा है आज बड़ी संख्या में जिले की आशा कारेकरता जिला मुक्ख्याले पर थाली बजाते हुवे सड़कों पर उत्री है और नारेबाजी के साथ जम कर प्रदर्शन किया मा राजेश्वरी मंदिर परिसर से रैली निकाल कर शहर के मुख्य मारगों तक पहुँची आशाकारेकरताओं ने काफी देर तक थाली बजाते हुए बीच सड़क पर प्रदर्शन किया इन आशाकारेकरताओं का कहना है कि आशाकारेकरता और उनके सहयोगियों का वेतन काफी कम है और लंबे समय से वेतन बढ़ानी की मांग को लेकर अंदोलन कर रही है लेकिन जरकार ने उसकी मांग पर अब तक ध्यान नहीं दिया है आशा कार्यकरताओं का कहना है कि अब मांग ना माने जानी कर तक इनका अंदोलन इसी तरीके सज़ारी रहेगा और जिले की सभी आशा कार्यकरता हड़ताल पर रहेगी और आशाओं का 18,000 जब हमने 24 तारीकों भौपाल में धन्ना पिर्दसंद किया था और हमें देना रेचन से सभी भर है तो आज मेडम से आशासन मिला था कि 10,000 आशाओं का होगा और 15,000 से योगियों का पर हमारी सरकार से लड़ाई नहीं है, हमारी यही लड़ाई है कि हमें जीनने लाइक बेतन दिया जाए जो हमारे सामने लेटर बताया था और अभी तक वो लेटर कहा है मध्यप्रदीश में जैसे जैसे चुनाओ का समय नजदी काता जा रहा है वैसे वैसे सभी करमचारी हर्ताल पर बैठे हुए नजर आ रहे हैं इसी कड़ी में 15 मार्च से महिला बाल विकास विभाग के पर योचना अधिकारी सुपरवाईजर एवं आंगनबाडी कारेकरता सहाई का अनिश्यत कालीन हर्ताल पर संयूक्त मोर्चा के बैनर तले बैठे हुए अंगनवाडी कार्यकरताओं के अनिश्चित काले इन हर्ताल से बैटने पर सरकार की महतपूर्ण योजना लाडली बहना योजना पुरी तरह से प्रभावित हो रही है वहीं अब देखना होगा कि क्या सरकार इनकी मांगू पर ध्यान देती है या नहीं झारी की झामे लोजना युका श मी ढैंकी गांगी प्रूण कार्यों प्रभा ग्रि较ते कार्यों कि मेरी लोजना